नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर पुष्पेंद्र कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज बात करेंगे हम छोटे बच्चों के दांत निकलते समय जो परेशानी आती हैं उसमें कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन्स है जो बच्चों को नॉर्मल तरीके से दांत निकलने में सहायता करे। उस समय जो वो परेशान होते हैं, जैसे लूज मोशन आ रहा है, चिड़चिड़ाहट आती है, ना कुछ खाते पीते हैं और ना ही घर में किसी को कुछ काम करने देते हैं। ऐसी कंडीशन में उन बच्चों के लिए जो होम्योपैथिक मेडिसिन सबसे ज़्यादा बेनिफिट दिलाती है, आज हम वो मेडिसिन डिस्कस कर रहे हैं। उसमें बच्चों के जैसे दांत आना स्टार्ट होता है लगभग आठ से आठ महीने से और डेढ़ साल यानी कि पंद्रह सोलह महीने तक के बीच में बच्चों को दांत आना स्टार्ट हो जाता है। किसी को एक महीने आगे पीछे, दो महीने आगे पीछे हो सकता है, पर जनरली सात आठ महीने से स्टार्ट हो जाते हैं। बच्चा बड़ा चिड़चिड़ा होता है, लूज मोशन जाता रहता है, ना कुछ खाता है, वोमिटिंग भी हो जाती है, इतना इरिटेट रहता है बहुत ज़्यादा और चीखता चिल्लाता रहता है। दोस्तों, दो ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन हैं, आप यूज़ कीजिए, इस परेशानी को काफ़ी हद तक कम कर देंगी। बच्चे के नॉर्मली टीथ आने लग जाएंगे और उसको पता भी नहीं चलेगा कि बच्चा बिल्कुल भी परेशान नहीं हुआ या स्वयं को उसको कोई परेशानी महसूस नहीं होगी। केमोमिला थर्टी सुबह शाम सुबह शाम दो से पाँच बूंदें आधा चम्मच पानी में डाल के आप उसको दे सकते हैं। सुबह शाम सुबह शाम देनी है कैमोमिला थर्टी। उसकी चिड़चिड़ाहट और जो लूज मोशंस उस समय आ रहे हैं या थोड़ा बहुत फीवर आ जाता है, क्योंकि जब दांत निकलते हैं तो कट वगैरह लेते हैं, स्वेलिंग आ जाती है गम्स में, तो उसकी वजह से उसको फीवर भी आता है। तो ये सारी चीज़ें उनको चिड़चिड़ाहट होगी उसको कम कर देगी। इसी के साथ में आप कलकेरिया फोस सिक्स एक्स दो दो गोली सुबह दोपहर शाम आप उसके मुंह में डाल दें, वो अपने आप डिज़ोल्व हो जाती है, कोई दिक्कत बच्चे को नहीं आती, बच्चा अच्छे तरीके से उनको खा लेता है। ये चीज़ें आप छः महीने बाद ही स्टार्ट कर दें, यानी कि कैल्शियम कलकेरिया फोस छः महीने बाद दो दो टैबलेट सुबह शाम सुबह शाम आप खाना खिलाना स्टार्ट कर दें तो शायद बच्चे को पता भी नहीं चले और आपको भी महसूस नहीं होगा कि बच्चा हमारा बिल्कुल स्वस्थ है, किसी तरह की दिक्कत नहीं आई है। लेकिन दिक्कत आ जाती है कभी कभी, हम नहीं दे पाते, तो जिस समय दिक्कत आ रही है उस समय आप कलकेरिया फोस सिक्स एक्स दो दो गोली तीन बार, कैमोमिला थर्टी सुबह शाम सुबह शाम दो से पाँच बूंदें आधा चम्मच पानी में डाल के आप उसको पिलाते रहिए। ये सारी समस्याएं बिल्कुल भी नहीं आएंगी बच्चे को।
लूज मोशंस वगैरह थोड़े बहुत होंगे, लेकिन बच्चा इरिटेट नहीं होगा, ना ही उसको दांतों में या दर्द होगा, ना ही फीवर आने की कोई समस्या रहेगी। बच्चा आराम से खाएगा पिएगा, स्वस्थ रहेगा और आराम से उसकी teething प्रॉब्लम है वो सही हो जाएगी। दो मेडिसिन सबसे ज़्यादा यूज होती है, आप अपने बच्चे को ज़रूर दीजिए और इस समस्या से वो जूझने वाला है उस समस्या से आप उसको बचा के रखिए। दोस्तों जानकारी अच्छी लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार दोस्तों।